Today I am going to start a poem of chapter 5th. This poem name is The School Boy. This is written by William Blake. इस पोएम में जो विलियम ब्लेक है उन्होंने एक, एक बच्चे के बारे में बताया है जो समर में जो समर मॉर्निंग होते हैं समर में वो स्कूल जाना पसंद नहीं करता है उस बारे में बताया क्योंकि समर में जो है एंजॉय करना पसंद करते हैं बच्चे आप भी करते हैं क्योंकि छुट्टियाँ होती हैं आपकी तो स्कूल नहीं जाना चाहते तो वैसा ही उस बच्चे ने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताया है। The school boy in the poem is not a happy child. What make him unhappy? What why does he compare himself to a bird that live in a cage or a plant that withers when it should blossom? जो स्कूल बॉय है इस पोएम में वो खुश नहीं है और किस जो चीज कौन सी चीजें हैं जिससे वो खुश नहीं है और वो किससे अपनी तुलना करता है एक पक्षी से पक्षी से करता है जो पिंजरे में रहता है और एक पौधे से करता है कि जिसके फूल अभी खिलने ही नहीं दिए उसकी जो बड्स हैं उसको पहले ही तोड़ लिया जाता है उससे अपनी कंपेयर करता है। Okay let's start to read this stanza. I love to rise in a summer morn when the birds sing on every tree, the distant huntsman winds his horn, and the skylark sings with me. Oh, what sweet company! The boy says कि लड़का कहता है कि वो समर मॉर्न मीन्स मॉर्निंग कि वो जो समर की सुबह है उसमें क्या है वो जो उठना पसंद करता है वो बहुत ही अच्छा लगता है उसको। When the birds कब जब जो पक्षी हैं वो पेड़ों पर गाते रहते हैं और the distance distance means far away जब दूर से ही कोई हंट्समैन मीन्स हंटर जो शिकारी है वो अपना हॉर्न बजाते हुए आता है horn means a musical instrument भोंपू बजाते हुए आता है तो उसको बहुत अच्छा लगता है। और जो स्काईलार्क है वो उसके साथ गाना चाहता है कि स्काईलार्क जो गाता है skylark means a singing bird एक गाना गाने वाला पक्षी है तो मैं उसके साथ गाना मेरे साथ गाना गाता है वो कहता है ओ what sweet company कितनी अच्छी कंपनी होती है कि उनका साथ उसे बहुत ही अच्छा लगता है सुबह सुबह। Now let's read question answers. What is the poem about? The poem is about a school boy. Which season's morning has been described in the poem? Summer season's morning has been described in the poem. Now let's read second stanza. But to go to school in a summer morn, oh, it drives all joy away under a cruel eye outworn. The little ones spend the day in sighing and dismay. लेकिन अब अब उसने समर मॉर्निंग कैसी बताई थी बड़ी खुश थी उसकी अच्छी थी लेकिन अब इसमें दुख होता है सेकंड स्टैंजा में जो अब सुबह मॉर्निंग है सुबह है उसे स्कूल जाना पड़ता है और उसकी जो सारी खुशियाँ हैं वो चली जाती हैं गायब हो जाती हैं। Drive means drive away means stand out कि वो चली जाती हैं सारी खुशियाँ दूर से गायब हो जाती हैं। Under a cruel eye outworn outworn means exhausted कि बहुत ही थका हुआ महसूस करना।
कैसे थका हुआ महसूस करता है? क्रूअल आई किसको होता है? टीचर, क्योंकि स्कूल में टीचर होता है तो थोड़ा स्टिक फॉलो करने पड़ते हैं बच्चे को, स्टिकनेस फॉलो करनी पड़ती है कि वो ऐसे ये नहीं कि बिना उसके परमिशन के कहीं आ चला जाए आ जाए। तो उसके लिए कह रहा है कि अंडर अ क्रूअल आई, हमें थोड़ी क्रूअल आई मीन्स इसमें बताया क्रूअल मीन्स पिटीलेस, पिटीलेस कि थोड़ा दया ही की दृष्टि से हमें देखा जाता है और हम बहुत ही थका हुआ महसूस करते हैं। The little ones, little ones means children, बच्चे जो हैं वो अपना दिन ऐसे ही व्यतीत करते हैं। स्पेंड द डे कैसे व्यतीत करते हैं? साइंग एंड डिसमे, बड़े ही दुख से और निराशा में व्यतीत करते हैं बच्चे अपना दिन स्कूल में। Okay, now let's see question answer. Where do the children spend their day? The children the children spend their day in sighing and dismay, बड़े ही दुख और निराशा में व्यतीत करते हैं। What thing drives away all joy of the child? All joy of the child drives away by going to go to school in a summer morning. Okay, let's read third stanza. Third stanza. Ah, then at times I drooping sit and spend many an anxious hour. Nor in my book can I take delight, nor sit in learning bower, worn through with the dreary sour. In this stanza, the boy says, इस स्टैंजा में बॉय कहता है कि आ देन कि मैं उस समय जब वह स्कूल में होता है कि तो वो क्या drooping, drooping means slump forwards, कि उदास होना, कि वो उदास बैठा रहता है, उस समय वह उदास बैठा बैठा रहता है। एंड स्पेंड, और जो उसके जो समय है बहुत से घंटे कैसे जाते हैं, एंक्सियस मीन्स वरीड, चिंतित, बहुत ही चिंता में जाते हैं कि वो चिंतित बैठा रहता है घंटों तक। नोरी, और वो कहता है कि मैं जो अपनी मेरी बुक है उसमें मैं खुशी नहीं ले पाता, मैं खुश नहीं हो पाता हूँ बुक पढ़कर। नोर सिट इन लर्निंग वो, और वोर मीन्स गार्डन, कि जो सीखने का गार्डन है, बगीचा बोला है उसको स्कूल में, तो मैं उसमें मैं नहीं बैठ पाता, मैं, मैं नहीं बैठ पाता हूँ उसमें। वोन थ्रू, और वोन मीन्स, वोन मीन्स टायर्ड, और मैं थक जाता हूँ, मैं उस सबसे थक जाता हूँ जो सीखने और सिखाने का कार्य होता है स्कूल में, उस सबसे मैं थक जाता हूँ। With the dreary sour, sour means यहाँ पर क्या है, टीचर्स लेक्चरर, जो टीचर का लेक्चर होता है उसके लिए उसने बोला है, यहाँ पर वर्षा के लिए नहीं है ये, जो एप्रेशन करने वाले जो लेक्चर होते हैं उससे मुझे खुश, खुशी नहीं मिलती है, इस स्टैंजा में बच्चा यह कहता है। Okay, let's read question answer. How long does the child spend in school? The child spend many an anxious hour in the school. Does the child feel pleasure in reading his book? No, the child does not feel pleasure in reading his book. Okay, students.
Let's read fourth stanza. How can the bird that is born for joy sit in a cage and sing? How can a child when fears annoy but droop his tender wing and forget his youthful spring? In this stanza the boy says, इस स्टैंजा में जो बच्चा है वे कहता है कि एक जो पक्षी है वो कैसे खुश रह सकता है, वो खुश होने के लिए पैदा हुआ है, खुशी से जीने के लिए पैदा हुआ है जो पक्षी है, लेकिन सिटी ना के, लेकिन वो पिंजरे में बैठा हुआ कैसे गा सकता है कि पिंजरे में बैठा हुआ कैसे खुश हो सकता है और गा सकता है पिंजरे में बैठा हुआ। How can, उसी प्रकार एक बच्चा जो है when fears annoy, जब वो पूरे समय जो है वो डर से रहेगा, डर से तंग रहता है कि डर से उसे परेशान करते रहेंगे डर स्कूल में, but droop his tender wing, तो उसके जो टेंडर मीन्स डेलिकेट, सॉफ्ट, कोमल, ड्रूप मीन्स वही है उदास होना, कि बैंड कि मुरझाना, झुकना या उदास होना इसका, कि उसके जो कोमल पंख है, क्योंकि उसके लिए बताएँ कि वो मुरझा जाएँगे, टेंडर विंग उसके जो कोमल कोमल पंख होते हैं वो मुरझा जाते हैं, एंड फॉरगेट his youthful, और वो जो अपना यूथफुल है, जो बचपन है, उसे भूल जाएगा। कि जब उसको ये बताया है इसमें पोएट ने एक, एक बच्चे के माध्यम से यह बताया है कि जैसे कि एक जो पक्षी होता है वो खुला जीवन जीने के लिए होता है, लेकिन उसको पिंजरे में बंद रख दिया जाता है तो वो नहीं गा सकता अच्छी तरह से। उसी प्रकार जो एक बच्चा है वो भी अगर हमेशा डरा डरा रहेगा स्कूल में तो उसके जो कोमल पंख हैं कि जो उसका बचपन है वो मुरझा जाएगा और वो अपने बचपन को भूल ही जाएगा। Okay, let's read question answer. Can a bird sing in a cage? No, a bird can not sing in a cage. Who droops his tender wings? A child droops his tender wings. Okay, next last paragraph. O father and mother, if buds are nipped and blossoms blown away, and if the tender plants are stripped of their joy in the springing day, by sorrow and care dismay, how shall the summer arise in joy or the summer fruits appear? अब वो कहता है कि ओ father and mother, if buds, यदि जो बड्स हैं, जो कलियाँ हैं, वो निप्ड कर, nipped means cut, nipped means cut, pluck, तोड़ ली जाती हैं अगर कलियाँ फूलों से, and blossom, blossom means flower, flower से अगर ब्लोन अवे मीन्स हटा दी जाती है कि वो ले ली जाती है, जो कलियाँ उन्हें तोड़ लिया जाता है, तो and if the tender plants, और यदि जो कोमल पौधे होते हैं, टेंडर मीन्स गिलिटे, कोमल कोमल पौधे होते हैं, are stripped of their joy, और उनसे क्या है दूर हटा दिया जाता है। Strip, strip means deprived, deprived means अलग कर देना, अलग कर देते हैं उनसे, of their joy in the springing day, तो उनकी खुशी जो है वो गायब हो जाती है। स्प्रिंग में कैसे आएँगे? जब हम पौधों को आने से पहले ही उन पे जो बड्स होती हैं उनको हम पहले से ही तोड़ लेंगे तो फिर कैसे स्प्रिंग होगा? वैसे ये बताया है कि कैसे स्प्रिंग अच्छे दिन आएँगे। बाई सोरो एंड केयर, और इससे क्या है दुख होगा और चिंताएँ होंगी, और डिसमे मीन्स डिसअपॉइंट और निराशा से भरे दिन होंगे, कि दुखी दुख होगा, चिंताएं होंगी और निराशा होगी। How shall the summer arise, और कैसे समर आएगी अच्छी, कि खुशी की समर कैसे आएगी। जब हम पहले ही इसमें ये बताया गया है कि जब बचपन ही हमारा छीन लिया जाएगा तो फिर बाद में खुशी कैसे आएगी, बाद में हम युवा में कैसे हम अच्छे बनेंगे। और द समर फ्रूट्स अपीयर, कि समर फ्रूट्स अपीयर, कि समर में जो है फल, ये बताया कि समर अच्छी खुश जिंदगी कैसे आएगी, कि जब हमारा बचपन ही छीन लिया, जब हमारा बचपन दुख होगा तो हमारा फिर आगे हम अच्छे से खुलकर नहीं जी सकेंगे। यही बताया है कि जिस प्रकार पौधा होता है कि उसकी जो कलियां हैं वो तोड़ ली जाती हैं तो फूल नहीं आता आएगा फिर, उसी प्रकार अगर हम बच्चों का बचपन ही खुश नहीं होगा तो बाद में जो जीवन है हमारा दुख से भरा हुआ होगा, हम दुखी होंगे। Okay, who complains to his parents, कौन करता है? A child complains to his parents. What does the child say about birds and flowers, क्या कहता है वो बर्ड्स और फ्लावर के बारे में चाइल्ड, बच्चा कहता है। The child says that if buds are nipped and blossoms blown away.
Agree with the
Point of view of this child, क्या आप एग्री हो इससे कि जैसा बच्चा कहता है? ये उस बच्चे के बारे में बताइए जब बच्चा छोटा, उसकी बिल्कुल अर्ली एज में बच्चे होते हैं तो उन्हें स्कूल में डाल दिया जाता है और पेरेंट्स, और ये उसके लिए है कि पेरेंट्स को थोड़ा उनको सप्रेस नहीं करना चाहिए, दबाना नहीं चाहिए बच्चों की भावनाओं को, और उसे उन्हें क्रिएटिव बनने देना चाहिए कि बच्चे जो अपनी खुशी से करते हैं उन्हें करने देना चाहिए, उसके लिए है। और ये समर में मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो समर में होती है समर मॉर्निंग, उसके लिए है ये।
the poem.
Okay, questions answer. Okay, first question, find three और four words phrases in stanza first that reflect the child's happiness and joy. हमें जो फर्स्ट स्टैंजा है उसमें से जो चाइल्ड की, बच्चे की प्रसन्नता और खुशी को बताते हैं वो वर्ड्स हमें चूज करने हैं। जैसा कि हमने फर्स्ट स्टैंजा में पढ़ा था, इसमें the skylark, the song of the bird, वो हमें लिखना है उसमें से। Okay, this is the answer of first. In a summer morn और on sing on every tree, huntsman winds his horn, the skylark और sweet company. This is the answer of first question. Okay, second question, in stanza two the mood changes, which words phrases reflect the change mood. अब इसमें हमें सेकंड स्टैंजा में बताना है कि कैसे मूड चेंज हुआ है और कौन से वो शब्द हैं और फ्रेजेज हैं वो हमें बताना है। तो let's see second stanza. This is the answer of second stanza. The phrases words are drive all joy away, cruel eye outborn, little ones spend the day sighing and dismay. Okay, Third question, a cruel eye outworn refers to. Stanza two में जो क्रूअल आई आउटवॉर्न में किसको बताता है, आपको मैंने पहले भी बताया था। The dull uninspiring life of school with lots of work and no play. जो स्कूल का जीवन है जिसमें बहुत ज्यादा काम है और खेलना नहीं है, उसको बताता है। Mark the answer that you consider right. Nor sit in learning bower, तो won't throw with the dairy sour. Okay, which of the following is a close paraphrase of the lines above? कौन सी इसमें बिल्कुल इसका जो हमने लाइन पढ़ी है उसका कौन क्या अर्थ निकलता है बिल्कुल निकटता से, सबसे निकटता से, तो उसका अर्थ निकलता है third answer, nor can I sit in the school garden for fear of getting wet in the rain. Okay students, you have to read this poem, वो को याद, ओके आपको याद करनी पड़ेगी ये poem, and do all question answers, word meaning. Okay, thank you, have a nice day. And if you like this poem, please like and subscribe.